हेलो फ्रेंट्स कैसे हो आप आशा है कि आप सब ठेक होगे तो फ्रेंट्स आज फिर से मैं आपके लिए मिल्क पोर्ड की रेट्पी ले कराई हूं जो कि मिल्क पोर्ड से आज मैं बहुत स्वादेश रूम बहुत बड़े बना कर दिखाऊंगी जो आपको बहुत पसंद आप पारवर बना कर खाएंगे तो फ्रेंट्स के लिए मैंने कड़ाई ले ली है कड़ाई वी मैं डाल दिया है वन स्पून देशी घी तो देखी मैंने बड़े चमच खीके डाल दिये हैं अब हम इसे अच्छे से मेल्ट हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे एक ब्लास प्लूद को खोड़ा सा गरम कर लेंगे ताकि हम इसमें थोड़ा करके आपना MILKKcision डालते रहें खी को और रटूद को मिल्स कोलेती हैं अब हम इसमें डालेंगे अपना MILK discour Haus में अमेंग केजी मिलक ओडर लिया हूँ है आप भेवे हमें मिलक ओर बैस के अप्रक्रव initiative कर दूना को आप TC तो देखिए फ्रेंस मैंस के लंग सभी खतम कर लूँगी और इसी इसी तरह हिलाते ही रहोंगी मिल्क पोड़े से बड़ी ही ईजी और बहुत ही जंदी है रैस्पी बनकर तयार हो जाती है और ये खाने में बहुत ही स्वाधिश्ट और छिलती है तो देखिए आपको इसे 10-15 मिट के लिए इसी तरह हिलाना है और आपको इसे इलाते ही रहना है क्योंकि ये नीचे की तरफ चिपकती बहुत ही जल्दी है तो इस बात का आपको खास त्यार रखना है कि आपको इसे नीचे की तरफ बिल्कुल वी चिपकने नहीं देना है नहीं तो आपकी मिठाई का स्वाद तो बिगड़ी जाएगा साथ में खाने में भी बिल्कुल कुछे नहीं लगेगी तो देखिए लोफ लेम पर में इसे धीरे-धीरे तरह हिलाती रहोगी आपको इसे हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी बनाना है अगर आप इसे हाई फ्लेम पर बनाओंगे तो ये नीचे की तरफ बहुत ही जल्दी चिपकिएगा और अच्छे से पकेगा भी नहीं तो आप इसे लो फ्लेम पर बनाईएगा और इसे इसी तरह हिलाते रहिएगा तो देखे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यह धीरी धीरी मुठाई की कंडिशन में आ रहा है तो देखे अब आप देख सकते हैं हमारा बिल्क पोडर बेकुल डोच ऐसी कंडिशन में आ चुका है अब भी आप इसे हिलाने से बंद मत होना इसी इसी तरह हिलाते ही रहना क्योंकि इस कंडिशन में आने के बाद यह बहुत ही जल्दी और बहुत ही फास्टली नीचे के तरह चिपके कम आप देख सकते हूं यह बिल्कुल मिठाई वाली कंडिशन में धीर धीर आ रहा है फिर भी आपको इसे इस तरह हिलाते रहना है और चिपकने से रोकना है बस इसमें थोड़ी सी महर ज्यादा है क्योंकि आपको इसे हिलाने से बिल्कुल नहीं रोकना है वरना यह नीचे के तरफ चिपकता भी है और इसमें मेहक भी बहुत ही जल्दी हो जाते है जले हुए क तो मैं इसे लो फ्लेम पर ही बना रही हूँ, आपको इसे लो फ्लेम पर ही बनाना है लो फ्लेम पर ही है मिठाई, बहुत त्वारिश्ट रची बन कर तयार होती है तो देखिए इस कंडेशन में आने के बाद आप इसमें वन स्पून घी ओ डाल दीजिएगा जिससे कि इसका टैस्ट काफी अच्छा हो जाएगा तो देखिए, मैंने इसमें एक चमज घी ओ डाल दिया है इससे आपकी मिठाई काफी चिकनी और काफी स्वाधिश्ट बन कर तयार होगी वैसे यह ओप्शनल है आप चाहो तो आप डाल दीजिएगा और अगर कम की खाना पसंद करते हैं तो इमट डाल दीएगा क्योंकि हमने पहले वीज में काफी डाल दिया था आप देख सते हैं कितना चिकना और कितना बड़ी अपेश्ट बन कर तयार हो चुका है यह थंडा होने के बाद काफी सक्त होगा तो इसलिए मैं इसे अब इसी कंडेशन में छोड़ देती हूं क्योंकि यह अब गरम है और गरम है तब तक ही ऐसा है यह थंडा होने के बाद बिलकुल मठाय वाली कंडेशन में यह बन कर तयार हो जाता है तो देखिए मैं कुछ देर के लिए इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देती हूं 10-15 मिंट के बाद आप इसे कोई भी शेप दे सकते हैं तो देखिए फ्रेंड्स मैंने इस पेष्ट को अपने एक प्लेट में निकाल दिया था दूस्त्रे लिए कोई के लिए में 15ग प्लेट में अपने मेन इसे क typ है बैर हो सब पेष्ट को मैंने इस पेष्ट को भात्ति ही रही अब मैं दीदे चर्की हम ऊण्म और लोगी इस परकार इस जग्म और मैं फेंदा को डोगी आप देख सकते हो, आप इसकी कोई भी सेप दे सकते हो, लेकिन मैं इसे सेप में बना रही हूँ, यह है काफी अच्छे दिखने में भी और खाने में भी, एक ये करके मैं इसी परकार बना कर रत लूँगी, तो देखे फ्रेंड्स हमारे पेडे बनकर तयार हो चुके हैं, अच्छे दिखने में जिते अच्छे दिखने में तो यह खाने में भी बहुत ही बढ़िया बने हुए हैं, तो फ्रेंड्स एक बार इसे आप भी जरू ट्राइ किजिएगा, तो अगर आपको हमारी रेस्पी पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को अब बी लाइक किजिए, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, ताकि आपको हमारी वीडियो का लिक मिलता रहे हैं, तो फ्रेंड्स एक नियो रेस्पी साथ स्विछ साथ आप से मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमश्कार् झाल